Basic English conversation series तीन में आप सबका स्वागत है। इस सीरीज में हम देखने जा रहे हैं Conversation Related to Shopping, खरीदारी से संबंधित बातचीत हम English में किस प्रकार से कर सकते हैं। तो आइए देखते हैं इसका पहला सेंटेंस। राजेश, यहाँ पे दो लोगों के बीच में हम जो है तो कन्वर्सेशन देखने वाले हैं, राजेश और रमेश। तो एक दोस्त अपने दूसरे दोस्त को दावत दे रहा है, बुला रहा है, आमंत्रण कर रहा है कि उसके साथ खरीदारी के लिए, shopping के लिए चले, क्योंकि जनरली हम shopping के लिए अकेले नहीं जाते हैं, किसी ना किसी को साथ में रखते हैं। तो देखिए इन दो दोस्तों में किस तरीके से English में बातचीत हो रही है। Rajesh, hey Ramesh, do you have any plan for today? Rajesh, अरे रमेश, क्या तुम्हारे पास आज आज कोई योजना है, या यानी तुमने कुछ सोचा है क्या, कहीं कुछ जाने वाले हो? क्योंकि उसको पूछना है क्या क्या वो फ्री है, इसीलिए तो वो उसे बुलाएगा। फिर राजेश, हे रमेश, हे हे कहते हैं English में किसी को अपनी तरफ मुतवज्जे करने के लिए, उसका ध्यान अपनी तरफ आकर्षित करने के लिए। अरे Ramesh, do you have, do you have का मतलब होता है क्या तुम्हारे पास है। Do you have any plan, यहाँ प्लान का मतलब कोई योजना, योजना यानी क्या तुम्हारे पास कोई काम है, क्या तुम कुछ करने जा रहे हो, क्या तुम फ्री हो। फॉर टुडे, आज के लिए। तो रमेश उसे जवाब दे रहा है, not really, just relaxing, why do you ask. Ramesh बोल रहा है वास्तव में नहीं, बस आराम कर रहा हूं, तुमने क्यों पूछा है, तुम ऐसे क्यों पूछ रहे हो। रमेश, नॉट रियली, वास्तव में नहीं, जस्ट रिलैक्सिंग, रिलैक्स यानी आराम करना, बस आराम कर रहा हूं। वाई डू यू आस्क, तुम क्यों पूछ रहे हो, क्योंकि वो उसका रीजन जानना चाहता है कि उसका दोस्त राजेश उससे ऐसे क्यों पूछ रहा है कि तुम क्या कर रहे हो। Rajesh, I was thinking of going shopping, do you want to come along. अब राजेश कह रहा है कि मैं shopping करने की सोच रहा था। देखिए यहाँ English में हम क्या कह रहे हैं, I was thinking of going shopping, यहाँ गोइंग का वर्ड आ रहा है, जबकि हम हिंदी में उसका मीनिंग क्या ले रहे हैं, मैं shopping करने की सोच रहा था। ये हम मीनिंग ऐसे ले सकते हैं। गोइंग का मतलब जाना होता है, लेकिन यहाँ हम उसके मीनिंग ले रहे हैं, उसके बारे में सोच रहा था। क्या आप साथ आना चाहते हो, do you want to come along. Along का मतलब साथ में, साथ साथ चलना, साथ आना।
राजेश कह रहा है I was thinking, मैं सोच रहा था, ऑफ गोइंग shopping. जनरली हम बोलते हैं गोइंग फॉर shopping, राइट? तो गोइंग shopping भी बोल सकते हैं, shopping करने की। डू यू वांट, क्या आप चाहते हो? हम किसी को भी कोई चीज़ अगर पूछते हैं क्या आप ये चाहते हो, do you want to have coffee, do you want to have tea, do you want to come along, do you want to have rest, तो डू यू वांट का मतलब होना क्या आप चाहते हो। टू कम अलोंग, साथ आना। उसको पूछ रहा है क्या आप मेरे साथ आना चाहते हो। Ramesh, sure, that sounds fun, what are you planning to buy? अब रमेश उसे जवाब दे रहा है जरूर। श्योर English में कहते हैं जरूर। ये मजेदार लगे, यानी ये तो अच्छी बात है, ये अच्छा लगता है। आप क्या खरीदने की योजना बना रहे हो, यानी आप क्या लेने वाले हो, क्या shopping करने वाले हो। तो रमेश ने क्या कहा, श्योर, श्योर यानी जरूर। दैट साउंड्स फन, साउंड का मतलब आवाज होता है, लेकिन यहाँ इस सेंटेंस में साउंड का मतलब हो रहा है ऐसे लगता है। हम जब बोलते हैं ना, अरे मुझे ऐसे लगता है कि वो शायद लेट हो जाएगा, हाँ, तो हम ये भी बोल सकते हैं I feel that he will be late. लेकिन यहाँ साउंड का मतलब कैसे हो रहा है कि इट साउंड्स वेरी डिफिकल्ट, मुझे ये बहुत मुश्किल लगता है। जब कोई चीज़ हमें ऐसे फील होती है तो उसे हम साउंड भी बोल सकते हैं। दैट साउंड्स फन, क्या उसे क्या फन लग रहा है, क्या अच्छा लग रहा है, shopping पर जाना अपने दोस्त के साथ। व्हाट आर यू प्लानिंग, आप क्या योजना बनाए, यानी आप क्या सोच रहे हो, क्या आपकी प्लानिंग है, टू बाय, खरीदने की। Next example, Rajesh, I need some new clothes for summer, maybe a few T-shirts and shorts. What about you? अब राजेश क्या कह रहा है, मुझे गर्मियों के लिए कुछ नए कपड़े चाहिए, शायद कुछ टी शर्ट और शॉर्ट्स। आप क्या चाहते हो? What about you? Generally <clears throat> about के मैं अभी आगे एक्सप्लेन करूंगा मीनिंग। राजेश क्या कह रहा है, I need some new clothes for summer, मुझे गर्मियों के लिए कुछ नए कपड़े चाहिए। Maybe a few T shirts and shorts, शायद, मे बी कहते हैं शायद, कुछ T shirts and shorts. What about you, आप क्या चाहिए, आपको क्या चाहिए। जनरली हम ये जो सेंटेंस है व्हाट अबाउट यू, तो कोई अगर हमसे ये भी पूछ रहा है क्या आप कैसे हो, how are you, I am fine thank you, हम उसको रिप्लाई करते, फिर अपन उसको भी पूछ सकते हैं व्हाट अबाउट यू, आपके बारे में क्या है, यानी आप कैसे हो। तो व्हाट अबाउट यू का जो सेंटेंस है ये हमारे सिचुएशन के अनुसार उसके अकॉर्डिंग जो है तो मीनिंग उसके चेंज होते रहते हैं। व्हाट अबाउट यू, जैसे वो बोला कि अरे मुझे ज़रा यहाँ मार लगा है, अ, दो दोस्त है सपोज, और वो कुछ गाड़ी से गिर गए, तो वो क्या कहेगा, अच्छा मुझे तो लगा है, व्हाट अबाउट यू, यानी आपको क्या, आपको भी लगा है। तो व्हाट अबाउट यू आप जिस सिचुएशन में यूज करोगे उसके मीनिंग वैसे ही चेंज होते जाएंगे।
Next example, Ramesh, I could use a new pair of sneakers, mine are getting pretty worn out. अब रमेश क्या कह रहा है कि मैं स्नीकर की एक जोड़ी खरीद सकता हूँ, मेरी बहुत खराब हो चुकी है, या ये तो पुरानी, वॉर्न आउट का मतलब बहुत ज़्यादा यूज हो गई है, पुरानी हो गई है, घिस गई है। स्नीकर कहते हैं शूज़, ये शूज़ की एक टाइप होती है जो नीचे से कपड़े की बनी होती है और सोल उसका जो होता है नीचे फॉर्म या इसका प्लास्टिक का, लेकिन ऊपर से उसका जो पूरा बॉडी होती है वो शूज़ की पूरी कपड़े की होती है। तो स्नीकर लाइट वेट होता है इसलिए ज़्यादा यूज़ होता है। तो रमेश क्या कह रहा है कि मैं स्नीकर की एक जोड़ी खरीद सकता हूँ, means maybe I will buy any sneaker. और क्या लूँगा मैं, क्यों, हाँ मैं क्यों लेना चाह रहा हूँ, क्योंकि वो मेरे वाली जो है बहुत पुरानी हो चुकी है, worn out, getting pretty worn out, यानी बहुत ज़्यादा पुरानी हो गई है। I could use a new pair of sneakers, मैं स्नीकर की एक जोड़ी खरीद सकता हूँ। माइन मतलब मेरी या मेरा, mine are getting pretty worn out, मेरे बहुत पुराने हो चुके हैं। Next, Rajesh, great, let's check out that new mall downtown, I heard they have a lot of good stock. अब वो कह रहा है कि बढ़िया, बहुत बढ़िया, आइए शहर के उस नए मॉल को, मैंने सुना है कि वहाँ पर कुछ नया स्टॉक आया है या नया स्टोर, स्टोर कहते हैं नया माल आया, नया स्टॉक आया है। राजेश, ग्रेट, ग्रेट यानी यहाँ पर बढ़िया, बहुत अच्छे। Let's chat out that, sorry, let's check out that new mall downtown. आइए शहर के उस नए मॉल को देखें। चेक आउट का मतलब वहाँ जाकर देखेंगे वो shopping करते वक्त कि वो चीज़ वहाँ पर अच्छी है। I heard they have a lot of good stores, मैंने सुना है कि उनके पास बहुत सारे अच्छे स्टोर हैं, यानी नया माल आया हुआ है। Next, Ramesh, sounds like a plan, what time do you want to go. अब रमेश क्या कह रहा है, ये तो एक योजना की तरह लगता है, यानी ऐसे लग रहा है कि तुम तो बिल्कुल सोच कर आए हो, तो आप किस समय निकलना चाहते हो, किस वक्त या आप जाना चाहते हो। तो रमेश क्या कर रहा है, साउंड्स लाइक अ प्लान। देखिए पिछले सेंटेंस में हमने साउंड देखा तो वहां पर भी मीनिंग हो रहा था लगना, एक योजना की तरह लगता है, ये तो मुझे एक साउंड्स लाइक अ प्लान। आप बोल सकते हो it sounds like a conspiracy, conspiracy कहते हैं साजिश, ये तो एक साजिश की तरह लगता है। तो आप साउंड्स ये किसी भी सिचुएशन में यूज हम उसको अच्छे से ये कर सकते हैं। What time do you want to go, किस समय तुम जाना चाहते हो, वो उसको पूछ रहा है। अब राजेश उसको जवाब दे रहा है, how about we meet at my place at 1 P M and then we can drive there together.
कैसा रहेगा अगर हम दोपहर एक बजे मेरे घर पर मिले और हम साथ में ड्राइव करके वहाँ जा सकें। अब वो उसको एक दोनों साथ में जाने की प्लान कर रहे हैं, तो वो कह रहा है कि ठीक है, अगर आप एक बजे मेरे घर आ जाओ तो हम साथ में ड्राइव करके वहाँ चले जाएंगे। तो यहाँ एक ख़ास सेंटेंस ये सीखिए आप, how about. How about का मतलब जनरली हाउ यानी कैसे होता है, अबाउट यानी के बारे में, अबाउट यानी तकरीबन, ऐसे कई मीनिंग होते हैं, लेकिन लगभग लगभग भी मीनिंग होता है अबाउट के। लेकिन यहाँ क्या हो रहा है उसके मीनिंग how about यानी ये कैसे रहेगा। हम बोलते हैं ना ये कैसे रहेगा अगर मैं चलते चलते तुम्हें वहां से पिक कर लूँ रास्ते से, how about if I pick you on the way. तो how about यानी ये कैसे रहेगा, है ना। How about we meet at my place at one P M, यानी वो बोल रहा है ये ठीक रहेगा क्या, ये ये आपके लिए कन्वीनियंट है क्या, कैसे रहेगा अगर हम दोपहर एक बजे मेरे घर पर मिले। एंड then, then यानी तब, we can drive there together, फिर हम साथ में ड्राइव करके वहां जा सके। With this we came to the end of this beautiful short video. मुझे उम्मीद है आपको ये ज़रूर पसंद आया होगा। अगर आपको ये वीडियो अच्छा लगा है तो इसको लाइक, शेयर और सब्सक्राइब कीजिए। और मैं बार बार ये हम्बल रिक्वेस्ट कर रहा हूँ मेरे जो वीडियो देखने वालों से कि आप देख ज़रूर रहे हो, उससे मुझे व्यूज़ आ रहे हैं, लेकिन अगर आप सब्सक्राइब करके देखोगे तो मुझे एक फैमिली फीलिंग्स आएंगे, आपको भी एक अटैचमेंट लगेगा और then we can communicate. आपको जो चाहिए मैं उस अकॉर्डिंग उस उसके अकॉर्डिंग ही मैं आपके लिए वीडियो फिर से बनाऊंगा। तो देखिए आपके लिए सिर्फ एक है तो क्लिक करने की बात है, लेकिन यहाँ एक बहुत मोटिवेशन का सवाल होता है। वीडियो बनाने में बहुत मेहनत लगती है। Please subscribe and share with others and मिलता हूँ आपसे अगले फिर कोई नए वीडियो में एक नए टॉपिक के साथ। Till then please take care and God bless us all.